क्या सचमुच धोनी के कहने पर हुआ रहाणे का चयन? दोस्तों, भारतीय क्रिकेट कंट्रोल बोर्ड यानी BCCI ने Australia के खिलाफ 7 जून से खेली जाने वाली World Test Championship final के लिए भारत की 15 सदस्यीय टीम का ऐलान कर दिया है। बोर्ड ने 15 सदस्यीय टेस्ट टीम में दिग्गज बल्लेबाज ajinkya rahane को चुना है। रहाणे काफी लंबे समय से टीम से बाहर थे। उन्होंने आखिरी बार 2022 के जनवरी महीने में भारत के लिए कोई Test मैच खेला था। इसके बाद रहाणे को ड्रॉप कर दिया गया था, लेकिन करीब 15 महीनों बाद team India में रहाणे की वापसी हुई है। ऐसे में उनकी वापसी को लेकर मीडिया जगत में खूब लिखा और कहा जा रहा है, लेकिन रहाणे की वापसी ऐसे ही नहीं हुई है, तो फिर कैसे हुई है? भारतीय टीम से ड्रॉप होने के बाद उन्होंने रणजी ट्रॉफी में कमाल का प्रदर्शन किया और अभी चल रहे इंडियन प्रीमियर लीग यानी कि IPL में वो चेन्नई सुपर किंग्स की तरफ से खेल रहे हैं और लाजवाब प्रदर्शन कर रहे हैं। मुंबई इंडियंस के खिलाफ मुकाबले में उन्होंने 27 गेंदों में 61 रनों की धुआंधार पारी खेली थी और अपनी पुरानी फ्रेंचाइजी कोलकाता नाइट राइडर्स के विरुद्ध उन्होंने 29 गेंदों पर नाबाद 71 रन बना दिए थे। इन दोनों पारियों से रहाणे ने अपने आलोचकों का तो मुंह बंद किया ही, साथ ही चयनकर्ताओं को अपने चयन के लिए मजबूर कर दिया। रहाणे IPL में अब तक एक मुकाबले खेल चुके हैं, लेकिन ऐसी पारी उन्होंने कभी नहीं खेली थी जो पारी उन्होंने इस सीजन चेन्नई के लिए खेलते हुए खेले हैं। ajinkya rahane को ऑक्शन में चेन्नई सुपर किंग्स ने उनके बेस प्राइस 50 लाख रुपए में खरीदा था और अभी वो करोड़ों में बिके खिलाड़ियों की नाक काट रहे हैं। चेन्नई ने इसी सीजन इंग्लैंड के स्टार ऑलराउंडर बेन स्टोक्स को 16 करोड़ से भी अधिक की रकम में खरीदा है। रहाणे की आतिशी पारी देखकर सब हैरान हैं, लेकिन रहाणे ने अपनी धुआंधार बल्लेबाजी का श्रेय CSK के कप्तान महेंद्र सिंह धोनी को दिया है। इसी बीच कुछ मीडिया रिपोर्ट्स में यह भी दावा किया जा रहा है कि रहाणे को भारतीय टेस्ट टीम में चुनने से पहले BCCI ने एमएस धोनी से बात की थी। जी हां, अंग्रेजी अखबार टाइम्स ऑफ इंडिया की एक रिपोर्ट में दावा किया गया है कि World Test Championship final के लिए टीम में चुनने से पहले रहाणे को लेकर भारतीय क्रिकेट कंट्रोल बोर्ड यानी BCCI ने धोनी से मंत्रणा की थी। हालांकि श्रेयस अय्यर की चोट भी रहाणे के चयन की एक अहम वजह बनी है, क्योंकि रहाणे की जगह वो ही खेल रहे थे। श्रेयस अय्यर की हाल में पीठ की सर्जरी हुई है, जिस वजह से उन्हें वापसी करने में अभी समय लगेगा। केकेआर के कप्तान श्रेयस अय्यर IPL 2023 से भी बाहर हैं। उनकी जगह फ्रेंचाइजी ने नीतीश राणा को टीम का कप्तान नियुक्त किया है। BCCI को WTC final के लिए एक अनुभवी बल्लेबाज की तलाश थी, जिसको इंग्लैंड में टेस्ट क्रिकेट खेलने का अनुभव हो, और रहाणे इन सब मापदंडों पर खरे उतरे। हालांकि प्लेइंग 11 में चुने जाने को लेकर उन्हें केएल राहुल से टक्कर मिल सकती है, लेकिन रहाणे का खेलना तय माना जा रहा है।
भारत और ऑस्ट्रेलिया के बीच आईसीसी World Test Championship के दूसरे चक्र का फाइनल लंदन के द ओवल में 7 से 11 जून तक खेला जाएगा। इंटरनेशनल क्रिकेट काउंसिल यानी आईसीसी ने 12 जून को रिजर्व डे के तौर पर रखा है, बारिश की संभावनाओं को देखते हुए। भारतीय टीम लगातार दूसरी बार फाइनल में पहुंचने में कामयाब हुई है। पहले चक्र यानी कि डब्ल्यूटीसी 2019-21 के फाइनल में भारत और न्यूजीलैंड का आमना सामना हुआ था, जिसमें न्यूजीलैंड ने जीत दर्ज की थी और वर्ल्ड टेस्ट चैंपियन बनी थी। इस बार भारत का सामना ऑस्ट्रेलिया से होगा। ऑस्ट्रेलिया के खिलाफ World Test Championship 2023 final के लिए चुनी गई भारतीय टीम। रोहित शर्मा कप्तान, शुभमन गिल, चेतेश्वर पुजारा, विराट कोहली, ajinkya rahane, KL Rahul, KS Bharat wicketkeeper, Ravindra Jadeja, Ravichandran Ashwin, Axar Patel, Shardul Thakur, Mohammed Shami, Mohammed Siraj, Umesh Yadav और जयदेव उनाडकट। दोस्तों, रहाणे को टीम में चुने जाने का फैसला सही साबित होगा या गलत, कमेंट करके हमें जरूर बताएं। क्रिकेट के स्टोरीज, खबरों और रिकॉर्ड्स के लिए बने रहें हमारे साथ। अभी दीजिए इजाजत, धन्यवाद।